In this module we will discuss type locality and importance of type locality. सबसे पहले हम ये देखते हैं कि what is type locality. Type locality basically वो जगह है जहां से होलोटाइप या फिर लेप्टोटाइप को कलेक्ट किया जाए। अब होलोटाइप से क्या मुराद है? होलोटाइप हमने प्रीवियस मॉड्यूल्स के अंदर डिस्कस किया कि ये एक ऐसा स्पेसिमेन है जिसकी बेस के ऊपर जब एक रिसर्चर अपना रिसर्च आर्टिकल लिख रहा होता है या किसी भी स्पेसिमेन की डिस्क्रिप्शन लिख रहा होता है तो उस दौरान वो किसी एक स्पेसिमेन को एज ए मॉडल कंसीडर करता है। ये जो मॉडल स्पेसिमेन जिसकी बेस के ऊपर उसकी ज़्यादातर डिस्क्रिप्शन बेस करती है, इसको होलोटाइप कहते हैं। जबकि लेक्टोटाइप के बारे में हमने ये पढ़ा था कि लेक्टोटाइप जो है ये एक ऐसा स्पेसिमेन है, अगर रिसर्चर ने डिस्क्रिप्शन लिखते हुए एक होलोटाइप को सिलेक्ट नहीं किया तो बाद में ये सारे जो स्पेसिमेंस हैं इनको हम सिनटाइप कहते हैं, और इन सिनटाइप में से अगर किसी एक स्पेसिमेन को सिलेक्ट कर लिया जाए एज ए होलोटाइप तो इसको हम लेक्टोटाइप कहेंगे। तो Type Locality क्या है? Type Locality बेसिकली वो जगह है जहां से होलोटाइप या फिर लेक्टोटाइप को कलेक्ट किया जाता है। जो पैराटाइप्स है ये किसी और लोकेलिटी से भी कलेक्ट किए जा सकते हैं। अब यहाँ पे ये बात जानना ज़रूरी है कि जहाँ से हम टाइप स्पेसिमेन को कलेक्ट करते हैं तो वो स्पेसिमेन जो कि टाइप Locality से कलेक्ट किए जाते हैं इनको हम कहते हैं टोपोटाइप। ऐसे स्पेसिमेन जो ऐसी जगह से कलेक्ट किए जाएं जो कि Type Locality है उनको टोपोटाइप्स कह, कहेंगे। जबकि एक Type Locality जो है वहां पे जो पॉपुलेशन मौजूद है इस पॉपुलेशन को हम टोपोटिपिकल पॉपुलेशन कहेंगे। तो टोपोटाइप वो इंडिविजुअल्स हैं जो कि Type Locality से कलेक्ट किए जाएं और वहां पे जो पॉपुलेशन मौजूद है उसको टोपोटिपिकल पॉपुलेशन कहेंगे। अब अगर हम जिक्र करते हैं पैरासाइट्स का, जब हम पैरासाइट्स की Type Locality की बात करते हैं तो क्योंकि पैरासाइट जो है किसी एक स्पेसिफिक होस्ट के ऊपर मौजूद होते हैं, तो जब हम पैरासाइट्स को कलेक्ट करते हैं तो हम उसकी इस चीज़ को नोट करते हैं कि उसको किस होस्ट से हमने कलेक्ट किया है। ये बात नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे Type Locality को नोट करना बहुत ज़रूरी है, इसी तरीके से एक पैरासाइट जो है उसको जिस होस्ट से कलेक्ट किया गया हो उस होस्ट का डाटा कलेक्ट करना इंपॉर्टेंट होता है। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये पैदा होता है कि जो Type Locality है वो इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, Type Locality को मेंशन करना क्यों ज़रूरी होता है? इस वजह से ज़रूरी होता है कि अगर हमारे पास एक ही स्पेसिमेन है, वो हमने होलोटाइप के तौर पर उसको डिक्लेयर किया हुआ है, उसको हमने किसी एक पार्टिकुलर Type Locality से कलेक्ट किया था, अगर किसी वजह से ये जो होलोटाइप है ये मिस हो जाता है या ये डैमेज हो जाता है या डिस्ट्रॉय हो जाता है या वक्त गुजरने के साथ इसके जो करेक्टर्स हैं उनको स्टडी करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि ये स्पेसिमेन डिग्रेड हो जाता है, तो ये ज़रूरी होता है कि इस स्पेसिमेन को रिप्लेस किया जाए। अब इस स्पेसिमेन को रिप्लेस करने के लिए ज़रूरी है कि हमारे पास इसका कोई ऑल्टरनेट मौजूद हो। अब ऑल्टरनेट हमारे पास कैसे आ सकता है? उसी सूरत में आ सकता है जब हमें ये मालूम हो कि ये जो स्पेसिमेन है इसको किस एरिया से, किस Type Locality से कलेक्ट किया गया था। अगर जो है Type Locality हमारे पास मौजूद है तो उस Type Locality के अंदर हम जा सकते हैं और वहाँ से जो होलोटाइप है उसका ऑल्टरनेट उसी स्पीशीज से बिलोंग करता हुआ कोई स्पेसिमन हम कलेक्ट कर सकते हैं और ये स्पेसिमन जो है ये रिप्लेस कर सकता है उस होलोटाइप को। तो यहाँ जो है हमने देखा कि जो Type Locality है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसके अलावा जो Type Locality है ये इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है कि अगर हम ये देखना चाहते हैं कि एक स्पेसिमेन हमारे पास होलोटाइप है और उसकी Type Locality हमारे पास मौजूद है, लेकिन हमें ये मालूम नहीं है उस Type Locality के बारे में कि वो जो Type Locality है वहाँ पे किस किस्म का इन्वायरमेंट है।
हमें कुछ डिटेल चाहिए, हम ये चाहते हैं कि उस एरिया के अंदर टेम्परेचर कैसा है, वहाँ रेनफॉल की क्या कंडीशन है, या बाकी जो फिजिकल कंडीशंस है उस एरिया की वो कैसी है। तो अगर हमें Type Locality का मालूम है तो हम उस एरिया के अंदर जा सकते हैं और वहाँ पे हम अपनी स्टडी कंडक्ट कर सकते हैं और स्टडी कंडक्ट करने के बाद हम उस इलाके की इकोलॉजी के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर हमारे पास Type Locality मौजूद ही नहीं, हमारे पास स्पेसिमेन मौजूद है, स्पेसिमेन किसी वजह से डैमेज हो गया, लेकिन हमारे पास ये इंफॉर्मेशन मौजूद ही नहीं कि ये इंफॉर्मेशन जो है किस एरिया से कलेक्ट किया गया, तो उस जैसा स्पेसिमेन कलेक्ट करना बहुत मुश्किल होगा। तो Type Locality जो है बेसिकली हमारी हेल्प करती है कि हम इमीडिएटली जो है उस एरिया को टारगेट करें और वहां से जो भी हमें इंफॉर्मेशन चाहिए वो इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट करें।